अंतरराष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति। अंतरराष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति एक संख्या के अंकों को तीन समूहों में विभाजित करती है, इकाई, हज़ार और मिलियन। आइए देखते हैं कैसे। संख्या चार, तीन, दो, सात, पाँच, छह, आठ, एक, नौ पर विचार करते हैं। हम दाईं ओर से तीन अंकों तक गिनते हैं और आठ से पूर्व एक अल्प विराम लगाते हैं। फिर हम तीन और अंकों तक गिनते हैं और सात से पूर्व एक अल्प विराम लगाते हैं। इस प्रकार हमारे पास तीन समूह हैं, एक, हज़ार और मिलियन। ये अंतरराष्ट्रीय स्थानीय मान चार्ट है। आइए अब संख्या को बाईं ओर से गिनते हैं। ये 432 मिलियन सात सौ छप्पन हज़ार आठ सौ उन्नीस है। आइए अब हम अंतरराष्ट्रीय स्थानीय मान चार्ट में विस्तार पूर्वक देखते हैं। इकाई समूह में तीन अंक हैं, नौ, एक और आठ। इन सभी अंकों का एक विशेष स्थान होता है। वे हैं इकाई, दहाई और सैकड़ा। इसी प्रकार हज़ार के समूह में तीन अंक छह, पाँच और सात हैं। उनके स्थान हज़ार, दस हज़ार और सौ हज़ार हैं। मिलियन के समूह में तीन अंक दो, तीन और चार हैं। उनके स्थान मिलियन, दस मिलियन और सैकड़ा मिलियन या सौ मिलियन हैं। आइए अब हम अंतरराष्ट्रीय स्थानीय मान चार्ट की सहायता से संख्याओं को पढ़ते हैं। संख्या चार शून्य पाँच तीन दो शून्य एक चार शून्य पर विचार कीजिए। सबसे पहले हम इसे स्थानीय मान चार्ट में व्यवस्थित करते हैं। अंक चार दो स्थानों पर दिखाई देता है, दहाई और सौ मिलियन। अंक चार का अंकित मान दोनों स्थानों पर चार है, किंतु दहाई के स्थान पर चार का स्थानीय मान चार दहाई यानी चालीस और सौ मिलियन के स्थान पर चार सौ मिलियन यानी चार सौ मिलियन है। अब हम संख्या को पढ़ते हैं। ये है चार सौ पाँच मिलियन तीन सौ बीस हज़ार एक सौ चालीस। चलिए एक और संख्या पर विचार करते हैं। सात शून्य शून्य चार एक दो तीन आठ। एक बार फिर हम इसे स्थानीय मान चार्ट में व्यवस्थित करते हैं और पढ़ते हैं। ये कुछ इस तरह होगा। सत्तर मिलियन इकतालीस हज़ार दो सौ अड़तीस।